Audio Jungle.
Good evening. जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था, भारतीय रेलवे एक जून से 100 NON AC pairs train चलाने का चलाने जा रहा है, यानी 200 ट्रेनें चलाने जा रहा है। तो भारतीय रेलवे द्वारा उन 200 ट्रेनों की लिस्ट, टाइमिंग और टाइम टेबल जारी कर दिया गया है और उनकी बुकिंग भी आज 21 मई सुबह 10 बजे से शुरू हो गई है। अगर आप भी 1 जून से देश में कहीं भी यात्रा करने की योजना बना रहे हैं तो लॉकडाउन में यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए सरकार ने कुछ ज़रूरी दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं। इसलिए टिकट बुकिंग और यात्रा से पहले आप उन दिशा निर्देशों को अच्छी तरह समझ लें ताकि आपको यात्रा में किसी तरह की दिक्कत ना हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि इसी तरह की जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हों वो आपको लगातार मिलती रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक बात कहना चाहता हूँ, वो ये है कि संकट की इस घड़ी में हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा समाज के हर वर्ग के लिए, चाहे वो व्यापारी हो, किसान हो, मजदूर हो, बिल्डर हो या सरकारी कर्मचारी हो, सभी के लिए राहत पैकेज की घोषणा की है। और आपको ये समझना है कि आपको क्या-क्या राहत मिलेगी और कैसे मिलेगी। इसके लिए आप मेरे हर वीडियो को ध्यान से देखिए और समझिए। साथ ही साथ स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा, रेलवे के द्वारा, रोडवेज़ के द्वारा तरह-तरह की योजनाएँ की घोषणा की जा रही है, तरह-तरह की स्कीम्स की घोषणा की जा रही है, तरह-तरह की ढील दी जा रही है, तरह-तरह की राहतें दी जा रही हैं। तो इन सारी चीज़ों की जानकारी भी आपको लगातार होती रहे, इसके लिए भी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और साथ ही साथ इसे अपने मित्रों, संबंधियों और रिलेटिव्स को भी शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इसकी <clears throat> जानकारी हो जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और बात करते हैं कि क्या-क्या आपको सावधानियां रखनी है, क्या-क्या निर्देश हैं, क्या-क्या नियम हैं जिसकी आपको जानकारी होनी चाहिए। चलिए तो देखते हैं, ये है वो न्यूज़। ट्रेन से यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए खुशखबरी। इंडियन रेलवे 1 जून से 200 नई ट्रेनें चलाने जा रहा है। इन ट्रेनों के लिए टिकट की बुकिंग 21 मई आज सुबह 10 बजे शुरू हो चुकी है। इन ट्रेनों के नियमों में भी काफ़ी बदलाव किया गया है। सबसे बड़ा बदलाव ये है कि इनमें जनरल कोच भी होंगे और सफ़र करने के लिए रिजर्वेशन की भी ज़रूरत होगी।
बिना कंफर्म टिकट जनरल कोच में यात्री यात्रा नहीं कर सकेंगे। तो आइए देखते हैं कि एक जून से चलने वाली 200 ट्रेनों के नियमों के बारे में। ये नियमों की जानकारी आपको होनी बहुत ज़रूरी है। अगर आपको इन नियमों की जानकारी नहीं है तो आप बड़ी दिक्कत में पड़ सकते हैं और आपका यात्रा जो है वो बहुत ही कष्टदायक हो सकती है। इसलिए आप इन नियमों को बहुत ध्यान से समझ लें, अच्छे से समझ लें और उनका पूरी तरह से पालन करें। तो चलिए देखते हैं क्या हैं वो दस नियम। तो देखते हैं 200 नई ट्रेनों के लिए क्या है यात्रा के नियम। पहला नियम, इन 200 ट्रेनों के लिए सिर्फ आईआरसीटीसी की आधिकारिक वेबसाइट या मोबाइल ऐप के माध्यम से ही ऑनलाइन ई टिकटिंग की सुविधा होगी। इन ट्रेनों के लिए किसी भी रेलवे स्टेशन पर आरक्षण काउंटर नहीं खुलेगा। साथ ही आईआरसीटीसी के एजेंट भी इन ट्रेनों के लिए टिकट बुक नहीं कर पाएंगे। सिर्फ रेलवे की वेबसाइट से ही टिकट की बुकिंग की जा सकेगी। इसलिए भूल करके भी आप रेलवे स्टेशन जाने का कष्ट ना करें, ऑनलाइन ही बुकिंग होगी। दूसरी चीज़ है, अग्रिम आरक्षण की अवधि अधिकतम 30 दिन होगी, यानी आप 30 दिन पहले एडवांस में बुकिंग करा सकते हैं। इन 200 ट्रेनों के लिए टिकट की बुकिंग यात्रा के 30 दिन पहले या 30 दिन के भीतर करा सकेंगे। जैसे कि 30 जून की यात्रा के लिए यात्री 1 जून से 30 जून तक टिकट करवा सकते हैं। अब आइए तीसरा पॉइंट ध्यान से समझिए। आरएसी और वेटिंग टिकट मौजूदा नियमों के अनुसार दिया जाएगा। हालांकि वेटिंग टिकट वाले व्यक्ति को ट्रेन में चढ़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी, यानी अगर कंफर्म टिकट नहीं है तो आप ट्रेन में नहीं बैठ पाएंगे। <clears throat> बता दें कि वर्तमान नियमों के मुताबिक एसी फर्स्ट में 20, एसी सेकंड में 50, एसी थर्ड में 100 और स्लीपर कोच में 200 वेटिंग टिकट जो है वो बुक किए जा सकते हैं। इससे ज़्यादा वेटिंग टिकट की बुकिंग नहीं होगी। अगला है, यात्रा के दौरान किसी भी यात्री को कोई अनारक्षित यूटीएस टिकट नहीं जारी किया जाएगा और ना ही कोई अन्य टिकट जारी किया जाएगा। यानी कि टिकट चेक करने वाले अधिकारी को यात्रा के दौरान टिकट देने का कोई अधिकार नहीं होगा। पांचवा पॉइंट है, इन ट्रेनों में कोई भी तत्काल और प्रीमियम तत्काल बुकिंग की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो ये थे पांच नियम और बाकी पांच नियम भी देखते हैं। लेकिन वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इसे लाइक करके और सभी को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि बाकी के पांच नियम और क्या हैं।
तो अगला पॉइंट है, पहले चार्ट को ट्रेन के चलने के समय से कम से कम चार घंटे पहले तैयार किया जाएगा और दूसरे चार्ट को निर्धारित प्रस्थान समय से दो घंटे पहले तैयार किया जाएगा। अभी तक दूसरा चार्ट तीस महीने पहले, तीस मिनट पहले तैयार किया जाता था। पहले और दूसरे चार्ट की तैयारी के बीच केवल ऑनलाइन ऑनलाइन टिकट बुकिंग की अनुमति होगी। अगला है पॉइंट कि सभी यात्रियों की अनिवार्य रूप से मेडिकल जांच की जाएगी और केवल पूर्ण रूप से स्वस्थ यात्रियों को ही ट्रेन में प्रवेश करने और यात्रा की अनुमति होगी। अगला पॉइंट है, केवल कंफर्म टिकट वाले यात्रियों को ही रेलवे स्टेशन में प्रवेश करने की अनुमति होगी। अगर कंफर्म टिकट नहीं है तो आप प्लेटफॉर्म के अंदर प्रवेश नहीं कर पाएंगे। अगला पॉइंट है, नौवां है कि सभी यात्रियों को प्रवेश के दौरान और यात्रा के दौरान फेस कवर या मास्क पहनना अनिवार्य होगा। गंतव्य स्टेशन पर पहुंचने के बाद यात्रियों को स्वास्थ्य प्रोटोकॉल का पालन करना होगा जो वहां के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश द्वारा बनाए गए हैं। और अगला पॉइंट है कि स्टेशन पर थर्मल स्क्रीनिंग की सुविधा के लिए यात्री कम से कम 90 मिनट पहले स्टेशन पहुंचेंगे। बीमार लोगों को यात्रा की अनुमति नहीं होगी। यात्री स्टेशन और ट्रेनों दोनों पर सामाजिक दूरी का ख्याल रखेंगे। अब मैं 200 जो ये ट्रेनें हैं या 100 जोड़ी ट्रेनें हैं, इसकी पूरी लिस्ट आपको एक बार दिखा देता हूं और आप इसको वीडियो को पॉज करके और या स्क्रीनशॉट लेकर के आप जानकारी कर सकते हैं कि कौन-कौन सी ट्रेनें जो हैं वो कहां से कहां के बीच चलेंगी। तो ये 200 ट्रेनों की लिस्ट है या 100 जोड़ी ट्रेनों की लिस्ट है। जैसे क्रमांक नंबर एक पर है गोरखपुर से लोकमान्य तिलक कुशीनगर एक्सप्रेस, तो ऐसी एक से उन्नीस है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें। आगे बढ़िए जो है तो ये आपके सामने देखिए जो है 20 से लेकर के और 40 तक की ट्रेनों की लिस्ट 41 तक की आ गई। अब इसमें जैसे आप देख लीजिए जो है कि 29 नंबर पर है हावड़ा से सिकंदराबाद, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या पॉज करके आप इसको देख लीजिए कौन सी ट्रेन कहाँ को जाने वाली है। इसके बाद आप देखिए इकतालीस के बाद जो है आप देखिए इकतालीस से उनसठ तक की जो है वो ट्रेनों की पूरी लिस्ट आ गई आपके सामने। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसमें देख लीजिए कि कौन सी ट्रेन कहाँ को जा रही है। अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ जो है कि कोटा से जुड़े हुए नियम क्या है।
तो नियमित नियमित ट्रेनों की तरह इन ट्रेनों में भी सभी प्रकार के कोटे में टिकट बुकिंग की अनुमति दी जाएगी। कोटे से आरक्षण के लिए सीमित संख्या में आरक्षण टिकट काउंटर खोले जाएँगे। हालाँकि इन टिकट काउंटरों के माध्यम से सामान्य टिकट की बुकिंग नहीं की जा सकती है। अब बाकी आगे आप देख लीजिए फिर कि ये देखिए साठ से लेकर के और तिहत्तर तक की लिस्ट आ गई आपके सामने। आनंद विहार, ये रक्सौल से आनंद विहार है साठ नंबर पर, तिहत्तर तिहत्तर और बहत्तर नंबर पर देखिए स्पेशल ट्रेनें हैं अहमदाबाद की, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद देखिए दुरंतो ट्रेन जो है चौहत्तर से अठहत्तर पर है और इसके बाद जनशताब्दी ट्रेन की लिस्ट आ गई। तो पहले आप दुरंतो का भी आप यहाँ जो है नोट कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को पॉज कर लीजिए। अब आइए जनशताब्दी ट्रेनों की बात कर लेते हैं। तो जनशताब्दी ट्रेनें भी जो है 79 से लेकर के और ये 100 तक की पूरी लिस्ट आपके सामने आ गई है। आप इसे भी जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने हिसाब से देख लीजिए कि कौन सी ट्रेन कब किस रूट पे कौन कब जा रही है। तो ये आपको इस तरह से पूरी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है, टाइमिंग और जो है। अब इसके बाद आपको मैं ये बताता हूँ कि ट्रेनों में क्या-क्या जो है वो रियायतें मिलेंगी, तो इसके बारे में भी आप देख लेते हैं। अगर रियायतें रियायतों की बात करें तो इन विशेष ट्रेनों में दिव्यांगजनों को केवल चार श्रेणियों में रियायत होगी, रोगी यात्रियों को ग्यारह श्रेणियों में रियायत होगी और साथ ही साथ टिकट को कैंसिल कराने पर सामान्य ट्रेनों की तरह ही नियम 2015 लागू होगा। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट और नियमावली। आपको इन नियमों की जानकारी होनी ज़रूरी है और साथ ही साथ मैंने इसमें आपको ये भी बता दिया है कि ये जो सौ जोड़ी ट्रेनें हैं कौन-कौन सी ट्रेनें हैं, इसका पूरा डिटेल भी मैंने आपको बता दिया है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने सभी जानने वालों को, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को, सबको शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay, thank you.